Hello friends, welcome back to my channel. आज हम लोग डिस्कस करेंगे जेनेरिक मेडिसिन के ऊपर। क्या होता है जेनेरिक मेडिसिन? कई दफ़ा हम लोगों ने जेनेरिक मेडिसिन का नाम सुना है, कई बार फिल्मों में तो कई बार रियल लाइफ में। तो इस वीडियो में आपको हर एक जानकारी मिलेगा जेनेरिक मेडिसिन के ऊपर। बिना देर किए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहले ही देख लेते हैं आज हम लोग को इस वीडियो में क्या-क्या सीखने को मिलेगा। पहले हम लोग जानेंगे ये जेनेरिक मेडिसिन होता क्या है, उसके बाद जानेंगे पैटेंट क्या होता है, उसके बाद हम लोगों को ये पता चलेगा कि Branded drugs आखिरकार क्यों महंगा होता है, उसके बाद हम लोग जानेंगे डॉक्टर्स कैसे मेडिसिन प्रेस्क्राइब करते हैं। फाइनली हम लोग ये पता लगाएंगे कि हम लोगों को करना क्या चाहिए। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए इस चैनल को and press the bell icon also. बुखार, हम सभी को ज़िंदगी में एक ना एक बार बुखार ज़रूर होता है और ये बहुत आम बीमारी है। जब भी बुखार होता है तभी हमारे शरीर को पैरासीटामोल नाम का एक केमिकल की बहुत आवश्यकता होती है। पैरासीटामोल का स्ट्रक्चर, जो केमिकल स्ट्रक्चर है, उसका आप फोटो दिया हुआ है, आप देख सकते हैं फोटो में। और जब ये पैरासीटामोल केमिकल उसी के नाम से, यानी पैरासीटामोल नाम से ही जब बाज़ार में बिकता है तभी उस मेडिसिन को कहा जाता है generic drug और जेनेरिक मेडिसिन। लेकिन जब भी पैरासीटामोल को कोई किसी कंपनी अगर दूसरा नाम से बेचे, जैसे क्रोसिन, तब उस मेडिसिन को कहा जाएगा Branded drug. तो आप समझ रहे हैं कि generic drug और Branded drug जो बेसिकली होता है सेम ही चीज़, सेम होता है इन लोगों का केमिकल स्ट्रक्चर। लेकिन एक होता है उसने ब्रांड किया हुआ है, एक कंपनी के ब्रांडेड सामान की तरह होता है, तो इसे कहा जाता है Branded drug. कंपनी उसका नाम डिसाइड करती है, कंपनी उसका प्राइस भी डिसाइड करता है। लेकिन जेनेरिक जो ड्रग है वो रियल नाम से आता है, नाम सुन के आपको पता चल जाएगा कि किस बीमारी के लिए ये मेडिसिन है। और ये मेडिसिन बहुत ही सस्ता होता है क्योंकि इसको बनाने में जो खर्चा होता है न्यूनतम वही पैसा लिया जाता है। वीडियो के इस पार्ट में हम लोग जानेंगे कि आखिरकार क्यों Branded drug इतना महंगा होता है। तो एग्जाम्पल के तौर पे ले लेते हैं एक फार्मास्यूटिकल कंपनी जो एक मेडिसिन बनाता है, एक को कैटेगराइज करते हैं उसमें generic drug और दूसरे को ब्रांड नेम ड्रग। तो ध्यान दीजिए, मेडिसिन एक ही है, एक जाएगा जेनेरिक, generic drug के नाम से, दूसरा आएगा Branded drug के नाम से। जो जेनेरिक ड्रग के कैटेगरी में जो मेडिसिन आएगा वो मेडिसिन सीधा जाएगा सरकारी जो स्टोर्स होते हैं जहाँ, जहाँ से, आ, बिना मूल्य में जो, आ, लोग, आ, दवा लेते हैं वहाँ तक चला जाएगा। तो बत-, हम लोग कह सकते हैं कि जहाँ से कंपनी को कुछ फ़ायदा नहीं होने वाला है। दूसरा जो आएगा जिससे कंपनी फ़ायदा मुनाफा, अ, कमाएगा वो है Branded drug. सो इसमें क्या होता है, इसमें कुछ और चीज़ें और कुछ काम किया जाता है जिसमें पैसा काफ़ी खर्चा होता है। तो देखते हैं क्या-क्या काम करता है कंपनी Branded drug के पीछे।
सबसे पहले Branded drug को टेस्टिंग के लिए भेजा जाता है। टेस्टिंग होता है, उसका रिसर्च होता है कि कहीं ये ब्रांडेड जो ड्रग है इसको आ, इसका साइड इफ़ेक्ट तो कुछ नहीं है, या फिर इसको कुछ बेहतर किया जा सकता है कि नहीं, या फिर भविष्य में इसका क्या उपयोग हो सकता है। सो रिसर्च के नाम पे काफ़ी खर्चा होता है। Then design, packaging and marketing, इनमें भी काफ़ी खर्चा होता है। आप देखेंगे कि ब्रांडेड मेडिसिन्स का जो कवरिंग होता है, जो कैप्सूल्स होता है, कुछ भी हो, उसका काफ़ी खूबसूरत होता है, ये काफ़ी स्टाइलिश होता है। इन सब के पीछे भी काफ़ी खर्चा होता है। उसका जो मटेरियल होता है, कवरिंग जो मटेरियल होता है वो भी महंगा मटेरियल होता है। सब कुछ मेडिसिन से लेकर उसका कवर तक सब कुछ महंगा होता है। उसके बाद ही आता है एडवर्टाइजमेंट। आप भली भांति टीवी में ऐड देखते होंगे कि कई दफ़ा फिल्म जो फिल्म स्टार्स जो है वो कई बार मेडिसिन्स को ऐड करते हैं, प्रमोट करते हैं, तो उसमें भी काफ़ी खर्चा आता है उन स्टार्स को ख़रीदने के लिए या उन स्टार्स को पे करने के लिए। तो इन सब के पीछे करोड़ों रुपया खर्चा होता है, जो कि आखिरकार हम लोगों से ही वसूला जाता है। तो आप समझ रहे हैं कि generic drug, brand name drug दोनों एक ही चीज़ है। हाँ, ब्रांड नेम ड्रग जो है उसको थोड़ा सा फर्निश, अच्छी तरीके से फर्निश किया जाता है, टेस्टिंग किया जाता है, लेकिन generic drug को सीधा भेजा जाता है, तो उसमें कुछ कमियां हो सकती है, लेकिन उतनी भी कमी, उतनी भी जो डिफरेंस है नहीं होती है जितनी बताया जाता है। तो generic drug हम लोग काफ़ी कम लोग ही जानते हैं कि generic drug होता क्या है। सरकारी स्टोर भी भारत में बहुत कम है जहां से generic drug उपलब्ध हो। सो हम लोग ब्रांड नेम ड्रग के ऊपर ही ज़्यादा निर्भरशील है। इसके पीछे कई कारण हैं, वीडियो के आगे में हम लोग इस कारणों के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे और एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, वो है ब्रांड नेम ड्रग जो है, यानी Branded drug जो है वो पैटेंटेड होती है। यानी एक कंपनी जब एक मेडिसिन बन, बनाती है, फॉर एग्जांपल आप क्रोसिन को ही पकड़ लीजिए, एक कंपनी ने क्रोसिन बनाया, क्रोसिन तो है ही पैरासीटामोल, लेकिन नाम दिया हुआ है क्रोसिन। दूसरा कंपनी एग्जैक्टली क्रोसिन के नाम पे, नाम से दूसरा ड्रग नहीं बना सकता। ये क्रोसिन जो नाम है या फिर ये जो ड्रग है ये पेटेंट हो चुका है, ये कॉपीराइट है, ये दूसरा कंपनी बनाता नहीं है या फिर नहीं बना सकता है। ये कॉपीराइट जो है ये यूजुअली 20 साल के लिए होता है, लेकिन कई दफ़ा इसको एक्सटेंड किया जाता है 5 साल तक, यानी कुल मिला के 25 साल का एक कॉपीराइट या फिर पेटेंट रहता है एक मेडिसिन के ऊपर, ब्रांडेड मेडिसिन के ऊपर। जब पेटेंट ख़त्म हो जाता है, जब उसका मियाद जब ख़त्म हो जाता है, तभी उसका प्राइस घटता है, लेकिन तब तक कंपनी काफ़ी मुनाफा कर चुका होता है। यहाँ पे हम लोग एक सीधी कंपैरिजन देखते हैं between generic drug and branded drug कि क्यों generic drug का जो दाम है, उसका प्राइस जो है इतना कम है और ब्रांड नेम जो ड्रग है उसमें प्राइस में इतना इजाफा क्यों है। तो सीधी तौर पे हम लोग देख सकते हैं कि generic drug जो है उसका जो फॉर्मुलेशन है नोन है, जैसे पैरासीटामोल नाम है पैरासीटामोल, उसका जो स्ट्रक्चर है वो भी पैरासीटामोल ही है, तो सबको पता है ये पैरासीटामोल का स्ट्रक्चर ऐसा है, तो सब पैरासीटामोल बना सकता है। अगर सब एक मेडिसिन बनाएगा, यानी सब कंपनियाँ generic drug जब बनाएगा तो कंपटीशन बढ़ेगा, कंपटीशन बढ़ने के साथ साथ मार्केट प्राइस कम हो जाएगा, क्योंकि सप्लाई ज़्यादा होगा तो मार्केट प्राइस भी कम होगा। वहीं पे ब्रांड नेम ड्रग जो है उसका फॉर्मुलेशन जो है वो अननोन होता है। पहला चीज़ उसका फॉर्मुलेशन अननोन हो सकता है, इसलिए दूसरा कंपनी नहीं बना सकता है। दूसरा कारण ये भी हो सकता है क्योंकि वो पैटेंटेड होता है, यानी कॉपीराइटेड होता है, तो दूसरा कंपनी वैसे भी नहीं बना सकता है। तो एक कंपनी एक फॉर्मुलेशन बनाता है, एक मेडिसिन बना लेता है जो कि दूसरा कंपनी नहीं बना सकता है। तो हम कह सकते हैं कि वहाँ पे कंपटीशन होता ही नहीं है। बिना कंपटीशन के कारण वहाँ का जो मेडिसिन जो है उसका प्राइस ऑटोमेटिकली हाई हो जाता है। चलिए अब जानते हैं कैसे ये ब्रांडेड मेडिसिन्स के द्वारा कंपनियाँ और केमिस्ट स्टोर यानी फार्मेसियाँ पैसा कमाते हैं और डॉक्टर्स का क्या रोल होता है इस पूरे साइकिल में। तो शुरू करते हैं फिर से एक फार्मास्यूटिकल कंपनी से। तो सपोज़ एक फार्मास्यूटिकल कंपनी है जो ब्रांडेड ड्रग्स बनाती है। ये ब्रांडेड ड्रग्स की जानकारी, उसका इंफॉर्मेशन, उसका फंक्शन, एवरीथिंग सब कुछ जानकारी दिया जाता है। वो कंपनी में जो एंगेज्ड मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव्स है यानी एम आर है, उन लोगों को संपूर्ण जानकारी दिया जाता है। फिर ये मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव्स जाते हैं डॉक्टर्स के पास, फिजिशियंस के पास, जहाँ पे वो लोग अपनी कंपनियों को रिप्रेजेंट करते हैं। वो कंपनियों के बनाए हुए जो ब्रांडेड ड्रग्स है उनको समझाते हैं, उनका रोल समझाते हैं, फंक्शन, एवरीथिंग सब कुछ समझा के आते हैं। और उसके साथ डॉक्टर्स को दिया जाता है कंपनी की तरफ से महँगी गिफ्ट्स, फॉरेन टूर जैसे कई सारी उपहार। उसके बदौलत डॉक्टर क्या करता है, अपना जो पेशेंट्स होता है वो पेशेंट्स को वो ट्राई करता है कि ब्रांडेड ड्रग्स ही दिया जाए। सो वो लिख देता है ब्रांडेड ड्रग्स, लेकिन आम आदमी को बिल्कुल पता नहीं होता कि ब्रांडेड ड्रग और generic drug क्या होता है, उन दोनों में अंतर क्या है। सो जब एक डॉक्टर प्रेस्क्राइब कर देता है, वो भला इंसान, वो मरीज़ सीधा चला जाता है केमिस्ट स्टोर के पास और केमिस्ट और फार्मास्यूटिकल कंपनी के बीच ऑलरेडी एक डील बना हुआ होता है। केमिस्ट स्टोर वही मेडिसिन्स रखेगा जो मेडिसिन्स डॉक्टर देगा और doctor already branded drug supply supply यानी प्रेस्क्राइब कर चुका है। फार्मास्यूटिकल कंपनी केमिस्ट स्टोर को पूरा सप्लाई दे चुका है और पैसा भी वहाँ पे डीलिंग होता है।
तो बात ओवरऑल होता है क्या, जो मरीज़ होता है, जो कॉमन मैन होता है, वो केमिस्ट स्टोर में जाके वो generic drug होते हुए भी वो ख़रीदता है Branded ड्रग्स। अब generic ड्रग्स जो होता है वो केमिस्ट स्टोर में मिलेगा नहीं, वो तो मिलेगा सरकारी स्टोर में। सरकारी स्टोर मैं पहले ही बता चुका हूँ, सरकारी स्टोर भारत में बहुत कम है। तो केमिस्ट स्टोर से वो Branded ड्रग्स खरीदता है, उसको बिल्कुल पता नहीं होता है कि सरकारी स्टोर में वही मेडिसिन बहुत ही कम दाम में मिलेगा, क्योंकि doctor उसे बोलता नहीं है, क्योंकि doctor ने उसे प्रेस्क्राइब किया हुआ है। तो इन सब में फार्मास्यूटिकल कंपनी और केमिस्ट स्टोर को काफ़ी सारा पैसा का मुनाफा होता है, प्रॉफिट होता है। मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव्स को अपना सैलरी मिलता है, डॉक्टर्स को मिलता है महंगी गिफ्ट्स, फॉरेन टूर एटसेट्रा। लेकिन कुछ नहीं मिलता है सिर्फ कॉमन मैन को थोड़ी सी इलाज के लिए, जो कि इलाज एक सिंपल generic drug से भी हो सकता था, वो इलाज महंगी स्तर पे चला गया, उनका जेब खाली हो जाता है। तो यही साइड है, यही बुरा साइड है Branded ड्रग्स का। डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की माने तो एक doctor को अनुमति है कि एक पेशेंट को कम से कम पंद्रह मिनट का वक्त दे, ताकि पेशेंट की हर बात वो सुने, समझे और पेशेंट को भी समझाए। लेकिन हमारे भारत जैसे देशों में जहां एक doctor भगवान के रूप में पूजा किया जाता है, वो doctor जब भी एक पैसा वाला हो जाता है या फिर फेमस हो जाता है, जब उसका पेशेंट्स की नंबर जब बढ़ने लगती है, तभी वो doctor क्या करता है, ज़्यादा से ज़्यादा पेशेंट देखने के चक्कर में, ज़्यादा से ज़्यादा फीस लेने के चक्कर में वो एक एक पेशेंट को बहुत ही कम वक्त देते हैं। इसके परिणाम स्वरूप स्वरूप ना ही पेशेंट doctor को सारी बातें बता सकते हैं, ना ही doctor पूरा बातें समझ सकते हैं, और पेशेंट को तो बिल्कुल समझ में नहीं आता होगा कि क्या हुआ है उसे, को, कोई उसे थोड़ा सा भी वक्त नहीं देता है। तो इस मामले में मैं ये कहना चाहूँगा कि एक पेशेंट जब भी doctor के पास जाए, पहले उसे चार चीज़ों की ध्यान रखना चाहिए। पहला चीज़, जब भी वो doctor के पास जाए, उसका जो सिम्टम्स जो है, जो बीमारी है, उसका जो लक्षण जो है, वो लक्षण के ऊपर थोड़ा सा पढ़ाई करे, थोड़ा सा स्टडी करे, ताकि थोड़ा सा नॉलेज रहे और वो नॉलेज को लेकर doctor के पास जाए। तभी अगर doctor उसे कुछ समझाने की कोशिश करे, उसे जल्द से जल्द समझ में आएगा। दूसरा चीज़ है, अगर doctor उसे ना समझाए तो आप doctor से पूछे, मरीज़ doctor से पूछे कि प्रॉब्लम क्या है, तब जाके doctor बताएगा। और अगर doctor नहीं बताते हैं या फिर आपको समझ में नहीं आया या फिर आप संतुष्ट नहीं हुए, तो आप प्लीज़ चैम्बर ना छोड़ें, क्योंकि यह आपका अधिकार है, आप पूरी बात जान के जा सकते हैं। चौथी बात जो सबसे इम्पोर्टेंट है कि आप दवाइयों के बारे में पूछें कि ये दवाइयाँ क्यों है, ये दवाइयाँ क्या काम करेगा, यह आपका अधिकार है संपूर्ण जानने का।
तो ये सब होता है जेनेरिक मेडिसिन और ब्रांडेड मेडिसिन के बीच में जो अंतर है उसके ऊपर। कैसे डॉक्टर हमें मजबूर करते हैं ब्रांडेड मेडिसिन्स को उपयोग करने के लिए और हमें दूर रखा जाता है सस्ती जेनेरिक मेडिसिन से। आशा करता हूँ इस वीडियो से आप लोगों को बहुत इन्फॉर्मेशन मिला होगा। अगर मिला है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए। धन्यवाद।